हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
नमस्कार। Thousand of billions of US dollar खर्च करके मैंने अपने देश की राजधानी का निर्माण करा और अंततः जलवायु परिवर्तन के कारण जो सी लेवल राइज हो रहा है उससे मेरे देश की राजधानी जो है वो डूबती जा रही है। ये हाल केवल Thailand का नहीं है। न्यूज निकलकर सामने आ रही है भाई Thailand के लिए, जहां पर यह बताया जा रहा है कि वास्तविकता में जलवायु परिवर्तन के कारण Thailand की जो राजधानी है जिसे बैंकॉक के नाम से जाना जाता है, I think आप सभी ने कभी ना कभी इस राजधानी के बारे में सुना जरूर होगा, काफी फेमस टूरिस्ट प्लेस है, ये पानी के अंदर डूबने वाला है। इस सदी के अंत के साथ ये पानी के अंदर समा जाएगा। हाल ऐसा एकमात्र देश का नहीं है। यहां आप पाएंगे कि indonesia में भी आज से कुछ समय पहले यह हो चुका है और इवन कंडीशन ये है कि indonesia ने तो अपनी राजधानी शिफ्ट करने का कार्य भी कर लिया है और इस वर्ष के अंत के साथ ऐसा कहा जा रहा है कि indonesia जो है नुसांतारा एक प्लेस है, वहां अपनी राजधानी शिफ्ट कर लेगा। अब यहां पर न्यूज पर जरा गौर करते हैं और इस समस्या के समाधान पर भी बात करेंगे, जहां पर नीदरलैंड के Sea wall के बारे में यानी कि समुद्री दीवार बनाने के बारे में चर्चा की जा रही है। अरबों रुपए का खर्च है, इतना एक विकासशील देश अफोर्ड कर पाएगा या नहीं, आइए चर्चा करते हैं इस बारे में। सबसे पहले तो भाई न्यूज पर नजर डालें अगर, तो यहां आप पाएंगे कि Thailand की राजधानी बेसिकली बैंकॉक है और यह कहा जा रहा है कि यह राजधानी समय के साथ पानी के अंदर जो है वो डूब जाएगी, इस पर जो है वो खतरा मंडरा रहा है। अब इसके स्थानांतरण का कार्य किया जाना है, इस पर जो है वो प्रकाश डालते हुए indonesia का एग्जाम्पल यूज करा गया और इस एग्जाम्पल में कहा गया कि जिस प्रकार से indonesia ने अपनी राजधानी शिफ्ट करी और नुसांतारा, जैसा मैंने आपको अभी नाम बताया, यहां पर अपनी जो है वो नई राजधानी का उद्घाटन indonesia करने वाला है। I think आपको पता होगा indonesia की जो राजधानी है वो जकार्ता है, जो कि आती बेसिकली कहां पर है, जो कि आती है जावा द्वीप में, और ये जो नुसांतारा है ये बेसिकली बोर्नियो द्वीप में आता है। अब यहां देखने लायक बात होगी भाई कि नई राजधानी शिफ्ट करने का कार्य जो indonesia ने करा, क्या ये Thailand के लिए बेसिकली पॉसिबल है? अब यहां पर जो अधिकारी हैं उनका कहना है कि अभी हमें कुछ अनुकूलन की आवश्यकता है, इस परिस्थिति को अडॉप्ट करने की आवश्यकता है और मौजूदा जो परिस्थिति दिख रही है उसके अनुसार तात्कालिक जो समाधान वो दिख रहा है कि भाई इस राजधानी को जो है वो शिफ्ट करा जाए, किसी और स्थान पर स्थानांतरित करा जाए।
परंतु यहाँ बार बार एक उदाहरण दोहराया जा रहा है और यह उदाहरण बेसिकली है नीदरलैंड्स का, जहाँ पर यह कहा गया कि जिस प्रकार से नीदरलैंड ने समुद्री दीवार का निर्माण करा था, क्या ऐसी ही समुद्री दीवार का निर्माण जलवायु परिवर्तन के कारण हो रहे दुष्प्रभाव से बचने के लिए किया जा सकता है? तो आइए थोड़ी चर्चा करते हैं इस बारे में भी कि एग्जैक्टली नीदरलैंड्स की, या मैं कहूँ इस नाम को आप हॉलैंड के नाम से भी जानते हैं, कि Sea wall क्या है। तो यहाँ पीछे एक डायग्राम देख रहे हैं, जरा इस पर गौर करिएगा। यहाँ आप पाएँगे कि एक तरफ आपको यहाँ सी दिख रहा है और डायग्राम में भी आपको इस ओर जो है वो सागर ही दिख रहा है। फिर ये दीवार कैसी? ये दीवार वास्तविकता में गहरे सागर के पानी को उथले सागर में प्रवेश करने से रोकती है। ये वॉल सागर के बढ़ते स्तर को अंदर आने से रोकती है और ये वॉल का निर्माण नीदरलैंड्स ने पीछे न्यूज में आप देख सकते हैं अरबों डॉलर्स खर्च करके बनाया है, लाखों करोड़ों डॉलर खर्च करके इसे बनाया है। अब जरा इस वॉल के बारे में भी आइए चर्चा करते हैं एक सिंपल मैनर में। अगर मैं आपसे कहूँ कि जरा नक्शे पर गौर डालें तो आपको एक चीज बहुत ध्यान से देखने पर दिखाई देगी। इसी तरीके से आपको यहाँ पर दिखाई देगा, ये दक्षिणी अमेरिका वाला पोर्शन है और यहाँ से चलते हुए जब आप आएँगे तो ये उत्तरी अमेरिका वाला पोर्शन जो है वो आपको दिखाई देगा। अब जरा गौर करिएगा, जिन जिन प्लेसेस के नाम मैं दोहरा रहा हूँ, इस मैप में देखें तो आपको नजर आएगा ये है भाई कैरेबियन द्वीप, यहाँ कहीं पर आपको दिखाई देगा ये है टियारा डेल फ्यूगो। जिन जिन प्लेसेस के मैं नाम ले रहा हूँ जरा उस पर गौर करें। यहाँ आपको अफ्रीका दिखाई देगा, अफ्रीका के बहुत सारे तटीय क्षेत्र पानी के अंदर डूबते जा रहे हैं। इसी तरीके से यहाँ आप पाएँगे ये है हमारा ग्रेट इंडिया, और यहाँ से चलते हुए आप आएँगे तो आपको दिखाई देगा ये साउथ ईस्ट एशिया वाला वो पोर्शन जो अभी खतरे में खासा दिखाई दे रहा है। साइबेरिया वाले पोर्शन से चलते हुए आएँगे तो जलवायु परिवर्तन ने इधर बर्फ को इतना पिघला दिया है कि वो प्लेस जो साल भर बर्फ में जमा रहता था आज ये पिघल रहा है। इसी तरीके से ग्रीस दिखाई देगा, यहाँ पर आपको इटली दिखाई देगा, स्पेन दिखाई देगा, नीदरलैंड्स का एरिया दिखाई देगा और यहाँ से चलते हुए नक्शा कंप्लीट होता है। यहाँ आपको कुछ द्वीपीय देश दिखाई देंगे और यहीं पर आपको आपदा की घंटी सुनाई देगी। जरा गौर करिएगा इस प्लेस पर, यहाँ आपको indonesia के द्वीप दिखाई देंगे। इसी तरीके से आप चलते हुए आएँगे तो यहाँ ऑस्ट्रेलिया दिखाई देगा और यहाँ से ऊपर आपको बोर्नियो, यहाँ आपको फिलीपींस, यहाँ आपको जो है वो कुछ अन्य द्वीपों के साथ जापान, होन्शू, होकाइडो, शिकोकू, ये सारे द्वीप दिखाई देंगे। मेडागास्कर दिखाई देगा और श्रीलंका दिखाई देगा। लक्षद्वीप से होते हुए उस मालदीव की तरफ चलते हैं जो 2070 तक कहा जा रहा है पानी के अंदर चला जाएगा। इसी तरीके से यहाँ आप सेशेल्स द्वीप देखेंगे, काफी कम ऊंचाई के सी लेवल से काफी कम ऊंचाई के देश है। इसी तरीके से यहां पर आपको जो है मॉरिशस दिखाई देगा, यूरोपा आइलैंड्स दिखाई देंगे और अन्य छोटे द्वीप दिखाई देंगे। समस्या की बात यह है कि भाई जिस देश की आप चर्चा कर रहे हैं कि इस देश के तरह हमें भी एक Sea wall बनानी चाहिए साउथ ईस्ट एशिया को, यहां कहीं आपको दिखाई देगा कि यह है भाई नीदरलैंड्स और यहां पर बनाई गई है समुद्री दीवार, और ये जो दीवार है इस एरिया में सक्सेसफुली वर्क कर रही है। नीदरलैंड्स में मैसिव फ्लड का इतिहास रहा है। ज्ञात मानव इतिहास की सबसे भयंकर बाढ़, सर्ज स्ट्रोम, सागरी तरंगों के द्वारा विनाश, ये नीदरलैंड्स ने देखा है। और इतने विनाश के बाद इस प्रकार का एक स्ट्रक्चर इन्होंने बनाया। तो आप मेरे पीछे देख पाएंगे जो स्ट्रक्चर आप देख रहे हैं ये सागरीय स्तर में वृद्धि को रोक रहा है, शहरों में पानी घुसने से रुकेगा। पर यहां ध्यान दें, अगर मैं आपसे कहूं कि इस ओर दिखाई देने वाले देशों को जरा ध्यान से देखिए, यहां आपको म्यांमार दिखाई देगा, यहां आपको Thailand वाला पोर्शन इस तरीके से दिखाई देगा, यहां कंबोडिया दिखाई देगा, भाई यहां पर आपको जो है वियतनाम वाला पोर्शन दिखाई देगा। इसी तरीके से चलते हुए आएंगे तो इस पोर्शन में मलेशिया दिखाई देगा, indonesia दिखाई देगा, और यहीं indonesia से, इसी indonesia से आप पाएंगे राजधानी को शिफ्ट करके इस स्थान पर बोर्नियो द्वीप आइलैंड्स में लाया जा रहा है। अब अगर इस प्रकार की गतिविधियां कंटिन्यू रहती हैं तो सोच कर देखिए कि कंडीशन किस प्रकार की है। जरा यहां ध्यान दें, ये दिखाई देगा आपको नीदरलैंड्स, यहां पर, यहां आपको दिखाई देगा नॉर्वे, यहां आपको दिखाई देगा स्विस, यहां आपको दिखाई देगा स्टॉकहोम्स वाला एरिया, ये आपको फिनलैंड और अदर नॉर्डिक एरियाज। सारे देशों की राजधानी यहां समुद्र के किनारे ही है। ओस्लो हो, चाहे हेलेंस्की हो, चाहे स्टॉकहोम्स हो, आपको इन सारे प्लेसेस के बारे में पता होगा, समुद्र के किनारे हैं। इसी तरीके से आपदा अगर चलते हुए आएगी तो भाई न्यूयॉर्क तक पहुंचेगी, जहां कहा जा रहा है कि न्यूयॉर्क जो है वो समय के साथ पानी के अंदर समाता जा रहा है। सागरी स्तर में परिवर्तन से इस सिटी की हाइट कम होती जा रही है। अब सोचिए कितना महाविनाश हमारा इंतजार कर रहा है। समस्या का एकमात्र समाधान है और वो समाधान पीछे आपको Sea wall के रूप में तो दिख रहा है, लेकिन एक समाधान और भी है। समाधान है जहां आप पीछे देखेंगे कि Thailand 2050 तक कार्बन के लिए तटस्थ और 2065 तक कार्बन के लिए नेट जीरो यानी कि शुद्ध शून्य इसको लक्ष्य बना चुका है। सभी देशों को इसे अपना लक्ष्य बनाना होगा और यह तब होगा जब लोगों में इसके लिए अवेयरनेस होगी।
अभी चुनाव का समय है, इस प्रकार के मुद्दे अक्सर जो है वो हमारे चुनाव से खासा दूर रहा करते हैं। सी वॉल का निर्माण एक महंगा कार्य है, बजाय इसके तकनीक में परिवर्तन एक सहज उपाय है, वो भी उस देश के लिए जो अभी विकास कर रहा है। आई थिंक आप मेरा इशारा समझ पा रहे हैं। अब ध्यान से सुनिए, अगर आप आईएएस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। StudyIQ के P2I बैचेस अर्थात प्रीलिम्स से लेकर इंटरव्यू तक की तैयारी कराने वाले हमारे बैचेस ये स्टार्ट हो चुके हैं। 17 तारीख से इसमें क्लासेस भी स्टार्ट हो जाएंगी। अगर आप आईएएस की एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो डियर डोंट वरी, ये बैचेस आपके लिए फुल असिस्टेंस प्रोवाइड करने वाले हैं। आप इनको ज्वाइन करते ही डेली थ्री आवर की लाइव क्लासेस के माध्यम से पूरा प्री और मेंस का सिलेबस कवर करेंगे। एसआईपी अर्थात सक्सेस इन प्रीलिम्स का प्रोग्राम इसमें आपको बिना किसी कॉस्ट के मिलेगा, अर्थात प्री के एग्जैक्टली प्रायर आपके प्री का सिलेबस दोबारा आपको पढ़ाया जाएगा ताकि आपका pre crystal clear rock solid हो। इतना ही नहीं, मेंस रेसिडेंशियल प्रोग्राम में जैसे ही आपका प्री क्वालिफाई होगा, StudyIQ अपने स्थान पर आपको बुलाएगा और आगे की सारी तैयारी कराएगा और इन सब में आपका साथ देगा 18 किताबों का पूरा सेट। ये तो हुई बात भाई जीएस की। अब ध्यान से सुनिए, अगर आपका ऑप्शनल सब्जेक्ट ज्योग्राफी है और अगर आप अभी संशय में हैं कि किस सब्जेक्ट को अपना ऑप्शनल सब्जेक्ट बनाएं, तो welcome, this one is the great opportunity. अगर आप ऑप्शनल की तलाश में हैं और आपको ऑप्शनल तैयार करना भी चाहिए, because this optional is a optional जो कि प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन में 35 क्वेश्चंस तक आपको सीधे देगा। इसमें पढ़ाई गई चीजें आपको प्री क्वालिफाई करने की गारंटी देती हैं। इतना ही नहीं, प्री, प्री के पश्चात मेंस में 300 प्लस मार्क्स और इस पेपर को अर्थात वैकल्पिक विषय को पूरा करने पर जीएस पेपर फर्स्ट ये आपका पूरी तरह से कंप्लीट होता है। यानी कि आपके लिए वो प्रश्न इज लाइक अ पीनट जो सभी के लिए काफी हार्ड होंगे। प्रीलिम्स में जीएस में पूछे जाने वाले ज्योग्राफी और एनवायरनमेंट के प्रश्न आपके लिए इतने इजी होंगे कि आप उसे आसानी से क्लियर कर पाएंगे। मेरे साथ इस सब्जेक्ट की तैयारी करने के लिए आप StudyIQ का optional batch geography optional join कर सकते हैं 15,999 की मिनिमम कॉस्ट पर। यह तभी होगा जब आप ए के लाइव कोड का यूज करते हैं। तो डियर, इस कोड का यूज करिए, इन बैचेस का पार्ट बनिए, इस सब्जेक्ट की इंपॉर्टेंस को समझिए। अप्लाइड सब्जेक्ट है, आपको मार्क्स अच्छे देगा। सो, इस उम्मीद के साथ कि आने वाले समय में मैं आप सभी आईएएस एस्पिरेंट्स को इन बैचेस में देखने वाला हूं। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Have a very nice day. Thank you.
Hindi में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.